Good morning twelfth class student. तो बेटा नेक्स्ट चैप्टर हमारा है मैग्नेटिज्म, राइट। तो it is purely theoretical chapter. आप ध्यान से सुने कि मैं क्या बोल रहा हूँ, सिर्फ आपको वो मोटी मोटी बातें याद रखें और इसका आप कोई भी कंसेप्ट क्वेश्चन या कोई भी क्वेश्चन आए तो आप उसे निकाल सकते हैं। मैग्नेटिज्म क्या हो गया कि अगर एक बार मैग्नेट है और वो भी आपने देखा होगा कि अपने चारों तरफ मैग्नेट फील्ड बनाती है, अगर हम उस मैग्नेटिक फील्ड की स्टडी कर रहे हैं तो उस स्टडी को बोलते हैं मैग्नेटिज्म, है ना। तो लास्ट चैप्टर में आपने पढ़ा कि फील्ड की स्टडी जरूर की, लेकिन वो मैग्नेट फील्ड जो है ड्यू टू करंट आई थी, लेकिन इस केस में करंट नहीं है, है ना। तो बहुत पुरानी बात है, अराउंड 600 बीसी एक ग्रीक का फिलासफर जिसका नाम आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक में भी सुना है, थेल्स, उसे क्या मिला, एक natural occurring ore of iron मिली, जिसकी एक प्रॉपर्टी थी कि वो iron cobalt nickel means ferromagnetic material को अट्रैक्ट कर सकती थी। और वो उसे कहाँ मिली, वो उसे मिली मैग्नीशिया में, M A G N E S I A, Magnesia. Basically Magnesia जो है वो एक ग्रीस का डिस्ट्रिक्ट है, मैग्नीशिया ग्रीस का, इसलिए उस मैग्नीशिया के नाम पे उसका नाम जो है मैग्नेटाइट पड़ गया। तो इसलिए ओल्ड नेम जो है एक मैग्नेट का मैग्नेटाइट हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि जो उसे आयरन का पीस, आयरन जैसा पीस मिला, जो आयरन कोबाल्ट निकल को अट्रैक्ट कर सकता था, वो ग्रीस के डिस्ट्रिक्ट मैग्नीशिया में मिला, इसलिए उसे मैग्नेटाइट, और आज के टाइम पे उसी का नाम जो है धीरे धीरे करके आज के टाइम पे उसी को ही मैग्नेट बोलते हैं। तो बेसिकली ये एक आयरन की ओर है जिसका formula F E three O four, इसे आप याद रखें, ये उसका फार्मूला है, है ना। अब चाइना वालों ने क्या किया, इसी जो स्टोन मिला, मतलब मैग्नेट एक स्टोन जैसा ही है ना, उस, उसको उसने लोड स्टोन का नाम दे दिया, है ना। ये भी बड़े पेपर में पूछा जाता है, why it is called lodestone, क्योंकि ये इसकी जो है एक डायरेक्शनल प्रॉपर्टी है, है ना। डायरेक्शनल प्रॉपर्टी, डायरेक्शनल प्रॉपर्टी क्या होगी कि जब भी इसको आप फ्रीली सस्पेंड करेंगे, ये हमेशा नॉर्थ पोल, नॉर्थ और साउथ पोल जो है अर्थ के, उसी डायरेक्शन में ये रुकेगा जब भी, है ना। तो चलो मान के चलो कि एक बार रुक गया इंसिडेंटली, तो मान के चलो वो हो गया। अगर कोई चीज़ जो है हंड्रेड टाइम्स आप उस पर एक्सपेरिमेंट करें और हंड्रेड टाइम्स पे सेम रिजल्ट दे रही है, it means कोई नेचुरल फिनोमिना उसके पीछे। तो मैग्नेट को जब भी आप रस्सी डालकर सस्पेंड करेंगे तो हमेशा वो एक ही डायरेक्शन में अलाइन होगा। तो ये उसकी डायरेक्शनल प्रॉपर्टी भी है। ये डायरेक्शनल प्रॉपर्टी जो है ये चाइना वालों ने डिस्कवर की थी। और जैसे कोई भी चीज़ है ना लो, लो, लोडेड चीज़ हो तो एक साइड झुकी रहती है, है ना, तो, है ना, उसी तरीके से इसका नाम जो है लोड स्टोन पड़ गया। इसको ब्लैक स्टोन भी बोलते हैं। और ये एक नेचुरल आर्टिफिशियल नेचुरल मैग्नेट है, आर्टिफिशियल नहीं है। तो ऐसे ही मैग्नेट को आर्टिफिशियल मैग्नेट भी बनाए जाते हैं, इसलिए मैग्नेट की दो टाइप की क्लासिफिकेशन होगी, नेचुरल मैग्नेट, आर्टिफिशियल मैग्नेट। अब क्वेश्चन ये है कि आर्टिफिशियल मैग्नेट हम कैसे बनाएंगे। मान के चलें कि ये एक आयरन का पीस है और ये एक मैग्नेट का पीस है, है ना, या इन दोनों में से एक आयरन है एक मैग्नेट है, एक जैसी लेंथ है, बिल्कुल देखने में एक जैसे हैं। तो एक के पास जो है परमानेंट अट्रैक्टिंग पावर है और एक के पास नहीं है, है ना। तो आप कैसे कह सकते हैं कि एक मैग्नेट जो है दिखने में बिल्कुल आयरन जैसा ही है, फिर उसके पास ये परमानेंट अट्रैक्टिंग पावर कैसे आ गई, और एक आयरन जो दिखने में मैग्नेट के जैसे है उसके पास ये अट्रैक्टिंग पावर क्यों नहीं है। तो मैं थोड़ा सा इसको आइडिया देना चाहूँगा। तो बेसिकली होता क्या है कि ये मैग्नेटिज्म की थ्योरी जो है वो वेबर ने दी थी। तो बेसिकली है क्या कि मैग्नेट के अंदर हर एक स्मॉल मॉलिक्यूल है ना, एक स्मॉल मॉलिक्यूल जो है वो भी एक स्मॉल मैग्नेट ही मानकर चलिए, और वो मैग्नेट के अंदर सारे के सारे मॉलिक्यूल एक ही डायरेक्शन में अलाइन हुए होते हैं। ये देखिए, लेकिन वही मॉलिक्यूल आयरन के अंदर जो है वो एक डायरेक्शन में अलाइन नहीं हुए हैं, वो क्लोज चेन बनाते हैं। जैसे ये आ गया, अब देखिए फिर ये आ गया, अब देखिए ये आ गया था ना, जैसे वेक्टर पड़ा हुआ है हेड टेल हेड टेल, ये आ गया है ना, एक से ज्यादा होंगे तो ये आ गया, ये आ गया, ये आ गया, ये आ गया। तो बेसिकली वही मॉलिक्यूल आयरन के अंदर जो है वो है तो अभी भी हर एक मॉलिक्यूल जो है वो एक स्मॉल मैग्नेट है, लेकिन जिनके कारण क्या हो रहा है उनका अफेक्ट खत्म हो रहा है। जैसे मान के चलिए कि मैं इसे आज बोल देता हूँ नॉर्थ, इसे साउथ, और फिर दूसरे वाले का ये नॉर्थ, ये साउथ, नॉर्थ साउथ, ये खत्म इफेक्ट, फिर तीसरे वाला का ये नॉर्थ, एक के ऊपर नॉर्थ साउथ, तो उनका अफेक्ट खत्म हो रहा है। इसलिए हम बोलेंगे आयरन ये मैग्नेटाइज नहीं हो पा रहा है और ये दूसरे स्मॉल आयरन को अट्रैक्ट नहीं कर पा रहा है। लेकिन अगर मैं क्या करता हूँ, इसी आयरन को इस मैग्नेट के ऊपर वन डायरेक्शन में रब करता हूँ, तो धीरे धीरे क्या होगा कि ये जो आयरन के अंदर ये जो क्लोज लूप बने हुए हैं, छोटे छोटे मैग्नेट के क्लोज लूप बने हुए हैं, वो लूप डिस्टर्ब होके धीरे धीरे, है ना, जैसे हम इनकी बात करें तो ये जितनी देर रब करते रहेंगे तो ये ये जो एक क्लोज लूप बना है थ्री स्मॉल मैग्नेट्स का, लास्ट मोमेंट पे वो ऐसे हो जाएगा। ऐसे भी जितने भी इसके अंदर स्मॉल मैग्नेट्स हैं, जब उनकी अलाइनमेंट जो है सारी की सारी वन डायरेक्शन हो जाएगी तो वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगेगा, और जिसे आप एक आर्टिफिशियल मैग्नेट का नाम दे देंगे।
थोड़ी देर के बाद उनकी अलाइनमेंट फिर से ख़राब हो जाएगी और धीरे धीरे उनकी मैग्नेटाइजेशन कम हो जाएगी और वापस वो आयरन जो है बढ़ जाएगा, अट्रैक्टिंग पावर उसकी ख़त्म हो जाएगी। तो हम एक प्रॉपर्टी पढ़ते हैं कि मैग्नेट को हैमरिंग करने से या हीटिंग करने से उसकी मैग्नेटाइजेशन का लॉस होता है, वो भी यही रीज़न है। देखिए जब आप इसे हैमरिंग करेंगे या हीटिंग करेंगे तो इसमें जो अलाइनमेंट्स हैं, है ना, वन डायरेक्शन अलाइनमेंट्स हैं, उनमें थोड़ा सा वो डिस्टर्ब हो जाएगी, जिसके कारण उनका मैग्नेट जो है उसकी मैग्नेटाइजेशन कम हो जाएगी, राइट। बाकी अगर हम बात करें तो बिल्कुल इलेक्ट्रिक फील्ड की जैसे प्रॉपर्टीज़ हैं, मैग्नेटिक फील्ड की भी उसी तरीके से प्रॉपर्टीज़ हैं। ये प्रॉपर्टी आप कभी भी किसी बुक से पढ़े तो आराम से आपको समझ में आ जाएगी। सिर्फ इसमें से मैं एक प्रॉपर्टी आपको समझाना चाहूँगा और बड़े बारे पेपर में पूछी जाती है कि repulsion is the sure test of magnetism, है ना। कि बताइए repulsion is the sure test of magnetism, कि कोई चीज़ मैग्नेट है या नहीं है, आप फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के बेसिस पे आंसर नहीं दे सकते। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के बेसिस पे मे भी आपका आंसर गलत हो जाए, लेकिन रिपल्शन के बेसिस पे वो आंसर कभी भी गलत नहीं होगा, राइट। तो repulsion is the sure test of magnetism कैसे हम करेंगे बेटा? अगर एक मैग्नेट जो है वो अट्रैक्ट कर सकता है दूसरे मैग्नेट को भी और एक आयरन के पीस को भी, है ना। तो जैसे ये मैग्नेट है तो अगर इसका मैंने नॉर्थ पोल लिया तो दूसरे मैग्नेट के साउथ पोल को ये अट्रैक्ट कर सकता है और ये आयरन को अट्रैक्ट कर सकता है। लेकिन एक मैग्नेट जो है वो रिपेल सिर्फ और सिर्फ मैग्नेट को ही करेगा, है ना, समझिए ना आप। तो इसलिए अगर आप चेक करना चाहते हैं कि ये मैग्नेट है, जैसे अगर मैं ये बात की कि ये मेरे हाथ में जो कैप है पेन की, मुझे चेक करना है कि क्या ये मैग्नेट है, है ना, तो ये आयरन भी हो सकता है। देखो अब मैं इसके बेसिस पे चेक कर रहा हूँ, तो अब मुझे ये नहीं पता कि ये आयरन है या ये मैग्नेट है, तो लेकिन इसे चेक, मुझे चेक इसको करना है। तो अगर ये मैग्नेट होगा और ये भी मैग्नेट होगा तो ये अट्रैक्ट कर सकते हैं, हो सकता है इसका नॉर्थ पोल और इसका जो साउथ हो ये अट्रैक्ट कर सकते हैं, है ना। अगर ये आयरन है या तभी ये इसे अट्रैक्ट करेगा, या ये आयरन है और ये मैग्नेट है तभी अट्रैक्ट करेगा। लेकिन हमारे पास मान कर चलिए कि हम अट्रैक्ट के बेसिस पे नहीं देखेंगे, अगर ये आयरन है और ये मैग्नेट है तो ये इसे अट्रैक्ट करेगा, अभी भी अट्रैक्ट करेगा। तो ऐसे भी तो हो सकता है कि ये भी मैग्नेट ही हो, है ना। जहाँ ये मैग्नेट होगा तो अंडरस्टूड है कि ये आयरन है तब भी अट्रैक्ट करेगा। लेकिन मुझे रिपल्शन देखना है, अगर ये हमारे पास मैग्नेट है और ये नहीं मुझे पता आयरन मैग्नेट है या आयरन है, जो भी हो मुझे इसे चेक करना है। तो मैंने क्या किया, इसका इस पोल को इससे देखा तो ये इसने क्या किया, अट्रैक्ट किया।
ठीक है। तो मे बी ये साउथ पोल हो और ये नॉर्थ पोल हो, या ये आयरन हो, लेकिन ये मैग्नेट का कोई भी पोल हो। लेकिन अगर हम क्या करेंगे, दूसरा पोल भी इसी साइड रखते हैं, अभी भी इसने अगर अट्रैक्ट किया है ना, तो हम समझेंगे कि ये आयरन ही है और ये मैग्नेट है। लेकिन अगर ये उसको रिपेल कर रहा है तो इसका मतलब हो गया कि हमारे पास ये भी मैग्नेट था, ये भी मैग्नेट था और ये अट्रैक्ट कर रहा है, इसका मतलब हो गया ये साउथ पोल होगा, ये इसका पर्टिकुलर नॉर्थ पोल है, तभी तो अट्रैक्ट कर पा रहा है। लेकिन अगर मैं इसको इसे टच किया तो अंडरस्टूड है कि ये इसने रिपेल किया, जब रिपेल हुआ तो कंफर्मेशन होगी कि ये एक मैग्नेट है, है ना। दूसरी एक प्रॉपर्टी और जिसे आपने पढ़ना है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो हैं, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है ना, तो ऐसा आप छोटी क्लास में पढ़ा होगा कि मैग्नेट का एक नॉर्थ पोल है, एक साउथ पोल है, और मैग्नेट की नॉर्थ पोल से some lines suppose to be emitted और साउथ पोल में वो एंटर करती हैं और फिर अंदर अंदर से वो साउथ से नॉर्थ भी जाती हैं। तो ये मैग्नेटिक लाइंस जो है इन्हीं की वजह से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन होती है दो मैग्नेट में। तो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ, इसलिए उसे मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स बोला। Magnetic lines of force form a close loop, it means they are continuous in form, है ना। जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस थी वो पॉजिटिव चार्ज से निकलती थी, नेगेटिव चार्ज में खत्म हो जाती थी, है ना, फिर वापस नेगेटिव टू पॉजिटिव नहीं। लेकिन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है वो साउथ टू नॉर्थ भी जाती हैं, नॉर्थ टू साउथ भी आती हैं, है ना। मैं बोलूँगा बताओ साउथ टू नॉर्थ जाती हैं या नॉर्थ टू साउथ आती हैं, तो हम ये क्वेश्चन इनकम्प्लीट है। लेकिन अगर हम ऐसा बोले कि साउथ टू नॉर्थ जाती हैं तो हम बोलेंगे इनसाइड द मैग्नेट, फिर ये ठीक है। लेकिन north to south outside the magnet, तब ये ठीक है। North to south inside the magnet बोलेंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि इनसाइड द मैग्नेट जरूर जाती हैं लेकिन साउथ टू नॉर्थ और नॉर्थ टू साउथ बाहर से। सिर्फ ये property magnetic lines of force की ये वाली प्रॉपर्टी जो है इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स से डिफरेंट है। बाकी जितने भी इलेक्ट्रिक लाइन्स ऑफ फोर्स वाली प्रॉपर्टी है और मैग्नेटिक लाइन्स वाली फोर्स वाली प्रॉपर्टी है वो सेम है, राइट। उसके बाद, आ, इसके बाद अगर हम बात करें तो मैग्नेटिक की कुछ मैं कंपेयर करके बात कर देता हूं कि अगर आप बोलते हैं जी electric lines of force electric field है और ये मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स के साथ जो डील करती है वो मैग्नेटिक फील्ड है। इलेक्ट्रिक फील्ड सिर्फ और, और सिर्फ स्टैटिक चार्ज होगा तभी ही आएगी, है ना। और मैग्नेटिक फील्ड जो है ये चार्ज जो है मोशन में होगा ये तब आएगी। ये बात अलग है कि चार्ज जो है मोशन में होगा, मैग्नेटिक के साथ साथ उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड भी होगी, लेकिन हम बता रहे हैं कि ये कब आएगी, ये चार्ज मोशन से, ये चार्ज रेस्ट से। इसमें हमारे पास चार्ज की बात है तो अंडरस्टूड है पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज, और लाइन हमेशा पॉजिटिव टू नेगेटिव जाएगी। जब मैग्नेटिक फील्ड की बात है तो अंडरस्टूड है एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल, तो लाइन हमेशा नॉर्थ टू साउथ ही जाएगी, है ना। और ये बाहर फील्ड बाहर की बात हो रही है, ये ना तो इसमें जो एक चार्ज जो था, पोल स्ट्रेंथ जो थी, दो चार्ज के बीच में जो गैप था उसे आप टू एल, और इस केस में भी उसे आप टू एल ही बोले। इसमें एक टर्म पढ़ते थे आपने electric dipole, electric dipole moment, जिसे पी से नोट करते थे, वो क्या कहते थे, चार्ज कितना है और दोनों के बीच में गैप कितना है। इसमें मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, अब इस केस में चार्ज तो है नहीं, तो आप इस पोल की स्ट्रेंथ कितनी है, पोल की स्ट्रेंथ को स्मॉल से से लिखेंगे और दोनों पोल के बीच में गैप कितना है, तो ये टू एल, ठीक है। अब मैं बोलूँगा पॉजिटिव चार्ज का मैग्नीट्यूड ज़्यादा था या नेगेटिव चार्ज का, तो ये इक्वल मैग्नीट्यूड थे। ऐसे ही नॉर्थ पोल की स्ट्रेंथ ज़्यादा है या साउथ पोल की, तो ये इक्वल स्ट्रेंथ है, ठीक है। ये आ जाएगा ये जैसे electric dipole moment, magnetic dipole moment. अगर हम इसके यूनिट की बात करें तो कूलम मीटर, इसके यूनिट की बात करें तो ये हमारे पास पोल स्ट्रेंथ पहले ही हमारे पास एम्पेयर मीटर और ये फिर एक मीटर और एम्पेयर मीटर स्क्वायर हो जाएगा, राइट। उसके बाद अगर हम बात करें कि इसमें force acting due to positive charge, तो आप क्या लिखते थे, एफ पॉजिटिव, आपने लिखना force due to north pole M. F positive क्या लिखते थे, चार्ज कितना है और इस इलेक्ट्रिक फील्ड पे है। एफ एन क्या लिखना आपने, तो देखो क्यू की जगह पर आपने, आपने अभी बोला क्यू की जगह पर आपने एम लिखना है और ई की जगह पर आपने बी लिखना। और ये फोर्स हमारे पास in the direction of mean parallel to E रहती थी और ये फोर्स भी हमारे पास पैरेलल टू बी रहेगी। अगर force due to negative charge आप कहते थे तो नेगेटिव चार्ज कितना है और इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी है वो लिखते थे, और अपोजिट टू ई होती थी ये फोर्स। इस केस में भी force due to south pole और साउथ पोल की स्ट्रेंथ भी तो एम है, मैग्नेटिक फील्ड भी है, तो ये भी आपने अपोजिट टू बी ही बतानी है आपने। इस केस में टार्क कितना आता था, पी क्रॉस ई। इस केस में भी टार्क जो है सिर्फ पी की जगह पे कैपिटल एम और ई की जगह पर बी। बाकी टार्क की डायरेक्शन क्या थी, पी और ई की जो प्लेन है उसके परपेंडिकुलर, वो चीज़ इधर भी एम और बी की जो प्लेन है उसके परपेंडिकुलर।
राइट। तो आप जितने भी इलेक्ट्रोस्टैटिक में क्वेश्चन पढ़े हुए हैं कि torque acting on an electric dipole when placed in the magnetic field, इधर भी आप पढ़ेंगे torque acting on an on a bar magnet when placed with magnetic field. तो सेम बिल्कुल प्रोसीजर सेम ही चलेगा, सिर्फ थोड़े से डिनोशन आपने जो याद रखने, आप आराम से उन क्वेश्चन को बना सकते हैं। जैसे पोटेंशियल एनर्जी इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में आपने देखी थी किसके बराबर होगी थी, तो वो बराबर होगी थी पी डॉट ई के बराबर। और अगर मैग्नेटिक फील्ड में तो पी की जगह पे अंडरस्टूड है एम आना और ई की जगह पर बी आना, तो ये डॉट प्रोडक्ट बी। तो आप electric field on the axial line निकाला था, इधर भी आपने magnetic field on the axial line of bar magnet निकालना। उधर इक्वेटोरियल लाइन पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड निकाली थी, इधर भी इक्वेटोरियल लाइन पे मैग्नेट की इक्वेटोरियल लाइन पे आपने मैग्नेटिक फील्ड निकालनी। फिर आपने पोटेंशियल एनर्जी निकाली थी इलेक्ट्रिक डाइपोल की, है ना, when placed in the electric field, जहाँ पे भी बार मैग्नेट की पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है when placed in the magnetic field. तो इन शॉर्ट अगर आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक के वो टर्म्स आ जाते हैं, तीनों चारों क्वेश्चन दिमाग में हैं, तो सिर्फ आपने सिंबल ही चेंज करने हैं, डिनोशन ही चेंज करने हैं, बाकी बिल्कुल वैसा रह के ये हम मैग्नेटिज्म के चार पांच क्वेश्चन भी आराम से कर सकते हैं। Thank you very much.